नमस्कार दोस्तों, वेलकम बैक टो रिदान स्माम काटन मा लक्ष्मी देवी की प्रिय फूल कौन कौन से है, जिसे चड़ा कर मा देवी की विशेस क्रिपा पा सकते हैं मा लक्ष्मी को धनकी देवी माना जाता है और कहते हैं पूरे विदी विदान से उनकी पूजा करे तो वो अपने भक्तों को सदा संपन्न रहने का सिवात प्रदान करती है उनकी कृपा से उनके भगतों को कभी भी धन की कमी नहीं होती दिपाली में उनकी पसंद के पुष पर अर्पित करना चाहिए कमल के फूल अतिन्द प्रिय हैं लेकिन इसके इलावा भी बहुत सारे फूल है जिनको हम मा को अर्पन कर सकते हैं जिससे वो प्रसन्न हो और अपने कृपा अपने भगतों पर प्रदान करें सबसे पहले है लाल गुरहल दोस्तों लाल गुरहल मा को बहुत ज्याता अत्ती प्रियव पुस्प है और इससे धन संप्रदा आता है घर में और वो बहुत प्रसन्न होती है हिबिसकस, रेड हिबिसकस ही नहीं, बहुत सारे रंग के हिबिसकस मिलते हैं सफेद, गुलाबी, पीले, बहुत रंग में हिबिसकस आते हैं लेकिन जो रेड हिबिसकस है, मा लक्षमे को बहुत ज्यादा पसंद है तो ये फूल आप जरूर मा को चड़ाईए और उनकी कृपा अपने उपर बनाये रखे दूसरे नमर पे है कनेर दोस्तो सफेद कनेर मा लक्षमी को अतिनत प्रिया है सुख सम्रिती सांती आता है घर में घर में तनाव से मुक्ती मिलती है घर में कोई तनाव नहीं रहता है सफेद कनेर के फुल मा को अरपन करेंगे तब और दोस्तो कहा जाता है जिस घर में कनेर का पौधा लगा होता है उस घर में सांती और धन की कमी कभी नहीं होती तो आप अपने घर में जरूर कनेर का पौधा लगाईए सफेद रंग में बहुत ज्यादा खुस होती है तो सफेद रंग का पौदा जरूर लगाईए और मा को अरपन कीजिए तीसरे में हैं गुलाब दोस्तो गुलाब में बहुत सारे रंग के गुलाब आते हैं पीले, गुलाबी, सफेद, बहुत सारे रंके होते हैं लेकिन मा को लाल गुलाब बहुत ज्यादा पसंद है तो आप लाल गुलाब मा को अरपन कर सकते हैं दोस्तों ये बहुत सुगंदित होता है इसलिए मा को अत्यनतर प्रिय है और सुक्र ग्रह मजबूद होता है जिससे भौतिक सुख की प्राप्ते होती है और धन संप्रदा भी बढ़ता है तो लाल गुलहाब जरूर मा को आरपन कीजिए और चौते में हैं मेरी कोल्ड गेंदे का फूल भी मा को बहुत ज्यादा पसंद है सभी देवी देवता को गेंदे का फूल चड़ाया जाता है सभी देवी देवता खुस होते हैं गेंदे के फूल से ठंड का मौसम है और दिपाली आ रहा है दिपाली में तो बहुत ज्यादा गेंदे का फूल मिलता है तो आप गेंदे का फूल जरूर मा को अरपन कीजिए और यह इसके सुगन्द से वो बहुत खुस होती हैं और विश्णु जी को भी मेरी गोल्ड का फूल बहुत ज्यादा पसंद है इसलिए मालक्ष में इस पर अती प्रसंद होती है और गेंदी का फूल अरपन करने से ज्यान की प्राप्ति होती है तो इस पौदे को जरूर आप कुजा में इस्तमाल कीजिए और दोस्तों पांचवे नंबर पर है लोटस कमल का फूल मालक्ष में को अत्यंता प्रिया है सबी फूलों में सबसे ज्यादा कमल के फूल मालक्ष में को पसंद है और कमल के फूलों में ही बिराजमान होती है और सबसे प्रिया है और दोस्तों कमल का फूल जोई कुछरे में खिलता है तो मालक्स में उन लोगों पे बहुत ज़्यादा प्रसन्ण होती है जो बुराईयों में भी अच्छे होते हैं तो ऐसे लोगों पे वो बहुत प्रसन्ण होती है और अपनी कृपा दिरिश्टी उनपे रखती है तो दोस्तो कमल का फूल दिपाली में मालक्षमे को जरूर चड़ाएए और फूल अगर आप नहीं भी चड़ा पाएं लेकिन कमल का फूल उन्हें बहुत खुस होती है तो आप कमल का फूल बिल्कुल चड़ाएए उन्हें और दोस्तो इसे यस की प्राप्ति होती है और दोस्तों विदी विधान से मालक्षमी की पूजा करें तो वो अपने कृपादिस्ती सब ही बनाए रखती है तो दोस्तों आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन के साथ ताकि जो भी मैं वीडियो अप्लोड करू उसका नोटिफिकेशन आपके पास आजाए धन्यवाद हैप्पी दिपावली